तो हेलो दोस्तों राजस्तान दस्वी और बारवी बोर्ड परिक्षा पर बहुती बड़ी खबर जारी हो गई है यहाँ पर आप देख सकते हैं बोर्ड परिक्षा है जून में एक्जाम संबावित कोरोना के कारण इस साल भी हो रही है देरी RBSC दस्वी की परिक्षा पर संकट तीन मही के बाद लिया जा सकता है फैसला यानि आप सभी को पता है हर ओल स्टेट बोर्ड ने दस्वी के एक्जाम से रद कर दिये हैं RBSC एन कुछ इस्टेट बोर्ड ने एक्जाम रद नहीं किये हैं लेकिन क्या राजस्तान बोर्ड दस्वी के एक्जाम से रद करेगा बारवी के बोर्ड एक्जाम कब करवाएंगा किस प्रकार से करवाएंगा तो इस जो है रिलेटेड में जो है तीन मही को जो आपका एक फाइनल जो डिसिशन होने वाला है यहाँ पर मैंने आपको कम्प्लीट जो है इस दस्वी और बारवी बोर्ड परिक्षा पर कम्प्लीट जो आर्टिकल पोस्ट कर दिया है हमारी वेबसाइट पर आर्जे इस्टिडी मॉनिटर जिसकी मैंने डाइरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्षिन में दे दिये हैं जाइए और चेक कीजिए पूरा का पूरा राजस्तान बोर्ड का अपडेट अब यहाँ पर आप देख सकते हैं के CBSE and CISCE की जो परिक्सा है वो पोस्ट्पोन हो गई है आलांकि वहाँ पर भी जो है दस्वी की जो एक्जाम से वो कैंसल हुई है बाकी बारवी की जो एक्जाम से वो पोस्ट्पोन कर दिये गए हैं जब इस्थती जनरल यहनी सामान में हो जाएंगी तब एक्जाम करवा लेकिन हालांकि अभी तक एक्जाम जो है पोस्ट पॉन ही रहने वाल है लेकिन राजस्तान दस्य और बारवी के सभी स्टुडेंट हमारी पोस्ट पर जाईए कम्प्लिट वहाँ पर अपडेट पढ़िए जिसके मैंने लिंक डेस्क्रूट में दे दी है और तीन माई 2021 को फा पर आये नहीं सबका शलीशन है डाउटनट दोस्तों आप किसी भी किसंस में अटेक यह हो या सॉल नहीं हो रहा है तो बस किसंस का फोटो लेना है किसंस को क्रॉप करना है और 5 सेकेंड के अंदर अंदर आपको वीडियो शलीशन मिल जाएगा फिर चाहे वो किसंस आपका ह सबका जवाब मिलेगा डाउटनट एप पर या फिर कोई भी सबजेक्ट फिजिक्स केमेश्ट्री मैथ्स बाइलोजिस साइंस आपको सबी सवालों के जवाब मिलेंगे डाउटनट एप पर पढ़िये कोटा की बेस पेकल्टी जीबी सर एंजे सर आकांसा में प्रिंस सर ज क्याता बच्चे डाउटनट एप पर पढ़ाय कर रहे है आप भी जाए डाउटनट एप इस्टॉल कीजेे राजस्तान दसवी और बार्वी की बोड परिक्षा कभ होगी आपका पूरा का पूरा जो ए आपको डाउट से वो क्लिर करने वाला हो आप वीडियो को भी से लाइक कर दीजिए और विजिट कीजिए हमारे वेबसाइट को आर्च च्टडी मॉनिटर जिसके डारेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल गई है यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने टोटल अपडेट दे दिया है